हेलो फ्रेंड greatness मैं तारह अपने channel सीखो जिन्दगी से फ्रेंड्स आज हम बेबी बू ?बू टी बनाना सिहेंगे करोशिये से क्यासे बनती है फ्रेंड्स यह मैनने आपका न्यू बन बेबी है तो असे 3-4 मिनदि के बेबीगो इह अराम से आ सकती है और बहुत ही easy है बनानी और देखो बन के भी बहुत सुंदर आई है और यह देखिए ऐसे ऐसे दिखाई दे रही है और इसको हम उपर से fold गर सकते हैं इसे यह देखिए यह देखिए तो आई यह बनाते हैं बनाने से पहले मैं यह कहूँगी जो मेरे चैनल पर नए आये हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर दे तो आईए फ्रेंट्स बनाते हैं तो सबसे पहले हमने क्या करना है फ्रेंट्स दागे में गांट लगाएंगे नॉर्मल बेबी वूल ली है मैंने और उसके अकोर्डिंग क्रोशिया लिया है तो मैं सबसे पहले गांट लगाऊंगी और मैं दस चैनल लूँगी एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस दस चैनल लेने के बाद फ्रेंट्स मैंने क्या करना है तीन चैनल लेने के बाद डवल क्रोशिया करना है और तीन चैन छोड़के चोथे वाले में मैंने डवल क्रोशिया से यह चावल ऐसे बीनते जना है अब मैंने फिर डवल क्रोशिया से हर एक चैन में बनाते हुए जाना है देखिये मैं ऐसे बनते जाऊंगी और दस बनाने के बाद फ्रेंट्स मैंने अब लास्ट के में क्या करना है स्वरी इसमें दस में मैंने जो 10 बनाई है चैन तो मैंने लास्ट वाली में यहाँ पर 7 बनाने एक ठे तो मैं 7 बनाउँग इक अठे यहां पर मैं साथ इकठे बनाऊंगी लास्ट में दो तीन चार पांच छे और साथ यह देखें मैंने साथ बनाए अब मैं वही डवल क्लोसिय से यह हमारे साथ हो गए यहां तक हम मैं फिर डवल क्लोसिय से बनाती जाओंगी ऐसे रौंड में जहां पर हमें नीचे भी न थामने ऐसे ही सिंगल सिंगल एक एक डालती जाओंगी डवल क्लोसिय के साथ तो यह मेरे होगे तीन तीन ची और आठ आठ हो गए और एक नौ नौ के बाद क्या करूंगी फ्रेंट्स मैं फिर साथ साथ डालोंगी इकठे के बाद यहां लास्ट में साथ इकठे डालोंगी क्योंकि एक तो मेरा चैन है दो तीन चार पांच और एक छे छे मैं इसलिए डाल रही हूं क्योंकि एक हमारा चैन का एक्स्ट्र है तो उसकी तीसरी चैन में हम सिंगल क्रोसिय से इसको ऐसे जोड़ देंगे यह देखिए हम मैं यहां तक इसको दबल क्रोसिय से बिनूँगी सिंगल सिंगल ही तीन की चैन लोंगी और यहीं पर डालूँगी एक टाएब से क्रोसिया अपदे बिनुट के चैन की चँभली झाल आपिर्ण्स में सूरी ये मैंने एक फाल्दू डाल दिया है तो मैं यहां पर आगे हूं अब मेरे यहां से साथ स्टार्ट है यह जो हमने साथ एक साथ बनाई दे अब हमने क्या करना इन पर हमने साथ पर डबल डबल डालना है मतलब दो दो बार डालना है यह देखिए ऐसे दो दो बार डालना है सब पर डबल क्रोशिया तो मैंने यहाँ इस हाथ पर दो दो बार डाल लिये तो हमारे यहां 14 हो गई है और फिर हमने एक एक ही डालना है डबल क्रोशिय से पर पर दो कि आए यहाँ है यहाँ जो भी पर दोड़ार को दो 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 नहीं है तो फ्रेंट्स मैंने यहां से यहां से डबल कुछिया यहां तक बनाया था और बाकी 9 मेरे बने हैं सिंगल सिंगल यह यह देखिए और हम मैं फिर डबल डबल डालूगी है हमारे साथ आ गए तो मैंने यहां पर भी डबल डबल डाली है 14 हो गए हमारे साथ पर हमने डबल डबल डाले हैं हम मैं सिंगल क्रोशिय से इसको जोड़ दूए ऐसे तो ऐसे बन गया है हमारे यह स्टिप अब फिर मैं तीन डबल क्रोशिय बनागे और वहीं पर क्रोशिय को डिप करूंगी और सिंगल सिंगल बनात opaque यह अर यहां से पूरा यहां दप बनाती जांगी है तो फंड्स मैंने राउंड पूरा कर लिया है और मैं अब लास्ट प्रे आगन सिंगल को सीसे ऐसे जोड़ दूंßerdem आ तो फंड्स मेरे ये पीचों बीच ऐसे ये देखिए और फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे अपने ये फंदे गिनने हैं तो मेरे यहाँ बे एक दो तीन चार पाँचे ये मेरे 46 फंदे हैं तो 46 हो गए हमारे ये तो अब मैंने फिर वही तीन की चैन बनानी है और फिर मैंने पहले वाले में दो डबली कर देना ऐसे और बाक्यों में बाक्यों में एक राउंड में पूरा ऐसे ही बनाती जाओंगी एक एक सम में डालती जाओंगी जैसे मैंने पिछला राउंड गिया है तो मैं पूरा राउंड ऐसे ही बनाती जाओंगे तो यह मेरे 46 डबल क्रोशिया हो गए मतलब 46 डबल क्रोशिया हो गए यह मेरे और मेरे एक दो तीन चार चार राउंड इधर और चार राउंड इधर हो गए तो यह मेरे 8 राउंड हो गए आठ राउंड होने के बाद फ्रेंज मैंने क्या करना है अब जो मेरा बूटी है उसको मैंने तीन भागों में डिवाइड कर देना है तो आगे का पौँचा कौन सा है और पीछे की एडी कौन सी है यह डिवाइड कर देना है तो हमने इनको 46 पंदों को जो मेरे 46 जो 46 हो है तो कैसे बांटोंगी तो आगे पंजे के लिए हम 16 रखेंगे 16 रखेंगे तो मैं आपको लिखाती हूँ तो फ्रेंट्स मैंने इसको चार भागों में बांट लिया यह हमारा पंजे वाली साइड है यह मेरे 16 फंदे हैं यहां से लेके यहां तक बीचों बीच ऐसे यह बराब 30, 30 और 16, 40 फंदे हमारे पूरे कंपलेट हो गए तो अब मैंने क्या करना है इसको मैं यहां पर हूँ वही तीन चैन बनाऊंगी एक, दो, तीन तीन चैन बनाके वहीं पर डबल ग्रोशिया बनाऊंगी और फिर मैं एक, एक बनाती जाऊंगी कि यहां तक बनाऊंगी जहां तक मेरे 15 पूरे नहीं होता है कि यहां तक बनाया है मैंने अब मैंने क्या करना इस धाग़े को थोड़ा पीछे कर देंगे और ध्यांद से देखिए यहां तक यह अःव मैंने अगले वाले पंजे पे आ गये हैं तो double crochet बनाना है ऐसे और दो ऐसे निकाल देने हैं फिर मैं दागाल पेटूंगी अगले वाले में फिर मैं ऐसे करूँगी और फिर मैं ये तीन हो जाएंगे तीन का एک कर दूंगी धियान से देखना है friends इसमें क्योंकि हमने गटाना आया भी यहां से फिर मैं डवल क्रोशिया करूगी ऐसे धागा लपेटूंगी अगले वाले में दो निकाल लूँगी फिर उससे अगले वाले में ऐसे करके तीन का एक कर दूँगी यह हमारी घटाने की प्रक्रिया स्टार्ट हो गई है फिर मैं लपेटूंगी धागगा और अगले वाली चैन में ऐसे दो हो जाएंगे हमारे और फिर लपेटूंगी फिर अगले वाले में डालूंगी फिर हमारे तीन हो गए तीन का हम एक कर देंगे तो हमारे एक इतने हो गए एक दो और तीन तीन हो गए अभी तो फिर मैं यही करूँगी तीन का एक कर दूँगी फिर लपेटूँगी फिर अगले वाले में ऐसे तीन का एक कर दूँगी बस आपने यहां ध्यान देना है थोड़ा सा क्योंकि हमारा यह पंजा है बुटीगा तो मैं अकॉंटिंग करूँगी कितने हो गए हमारे यह एक दो तीन चार बाच छे साथ साथ हो गए अब एक और रह गया है आठ हो जाएंगे हमारे यहां सोला फंदे थे हमारे यहां पे तो अब हमने घटा के यहां पे आठ हपने कर दिये अब क्या करना है हमने फ्रेंट्स यह दागा में थोड़ा पीच्छे करके अब वही हमने डवल क्रोशिया बिनना है यह मैं पूरी लाइन यहां तक जहां मेरा दूसरा यह यहां से यहां तक मैं यहां तक पूरा डवल क्रोशिया बनाते जाओंगी एक एक तो फ्रेंट्स में दूसरी साइड आगी है यह देखिए यहां पर आगी है हमारा यहां पर गटाओ स्टार्ट था तो यहां पर मैंने अब फिर वही रिपीट करना है डवल क्रोशिया करूंगी पहले एक बिंदु में यह रहा हुआ है फिर मैं डवल क्रोशिया करूंगी और फिर वही तीन का दो करके फिर धागाल पेटरी अगले वाले में डालगे तीन का एक कर दूंगी यह देखिए यह से रिपीट करूंगी अब तीन का एक फिर अगले वाले में डालूंगी फिर उससे अगले वाले में तीन का एक फिर अगले वाले में ऐसे तो यह हमारे हो जाएंगे चार चार हो जाएंगे फ्रेंट्स यह अब हमारे यह घटाओ होके चार हो गया है पहले आठ थे अब चार हो गए और फिर मैंने वही डबल क्रोशिया बनाते जाना है सब में एक एक बनाते जाना है ऐसे बस आपने अब पंजे पे ध्यान देना है घटा होगा यह देखिए यह देखिए यह हमारा पंजा है और यह हमारी एडी है तो हमारा यह साइड गट दी जाएगी तो मैं आपको एराउंड पूरा करके दिखाती हम तो फ्रेंड्स हम फिर पंजे की साथ आगे हैं जहां पे हमने गटाया था तो अब यह हमारा यहां से गटा होगा है तो हम दो चावल थोड़े पीछे मतलब दो डवल क्रोशिया पीछे से अब वही बनाएंगे वही गटाएंगे पंजे में गटाया था दो और फिर अगले वाले में और सिर्फ एक बनाएंगी है यहाँ एक बनाने अगप Свाथ Baptist अगले वाले में एक भणाऊंगी फिर उससे अगले वाले में एक बनाऊंगी फिर उन्हें करके मैं यह चार बना लूँगी इलग यह देखिए यहां पर बनाओने घटाया और चार कंसी दावल ये लिए और आम मैं फिर वही घटाऊंगी ऐसे और अगले वाले में फिर ऐसे करके तीन में से एक निकालूंगी और फिर वही मैंने सिंपल सिंपल बिनते जाना है डबल क्रोशिय यह मैंने पूरा देखिए दिखाती हूं मैं आपको यह देख देखिए मेरा यहां से गटना शुरू हो गया है तो यह देखिए फ्रेंट्स में है फिर घटाई पर आगी हूं अब हमने यहां गटाया था अम मैंने पीछे घटाना एक थोड़ा तीन का एक और अब मैंने क्या करना जो बीच में चार मैंने यह देखिए चार डाले थे डबल क्रोशिय से एक एक अब मेरे छे हो जाएंगे यह एक दो तीन चार पांच और एक छे छे के बाद फिर मैंने वैसे ही गटाना जैसे इस तरफ गटाया एक बार यह देखिए फिर अगले वाले में डालूंगी तीन का एक दोंगी तो बाकी मैंने सारे सीम्पल बनाते हुए जाना यह देखिए बाकी मैंने सारा राउंड यह सीम्पल बनाते है जाना है बस हम मैं गटाना बंद कर दूँगी यहां से और मैं सीम्पल डालूंगी तो friends मैंने देखिए घटाना बंद कर दिया है यहां से यहां से और मैंने उपना round पुरा कर लिया simple डाल गे तो मैंने क्या करना है friends वही यहां पे मैं जोड पे आगे हूँ तो मैंने तीन डवल क्रोशिय बनाने है और ऐसे दागगा लपेटना है और इस तरफ जो यह दिखाई दे रहा है इसके नीच्चे से डवल क्रोशिय बनाना है फिर मैं फिर पिछली साइड से लूँगी इसको पीछे से और फिर मैं आगे वाले में ऐसे डाल लूँगी फिर एक पीछे की दरफ से डाल लूँगी डबल क्रोशी में डालना है फ्रेंट्स ये एक आगे वाले में और एक पीछे पीछे की दरफ से ऐसे ये देखिए यह देखिए एक बार फिर देख लीजिए यह देखिए यहां से डालना और यहां से निकालना यह देखिए तीन हो गए तीन का दो और दो का एक और फिर मैं धागाल पेटके अब मैं पीछली साइड से इधर से यहां से पीछे से ऐसे डालना क्रोशिया और यह ऐसे तो हमारा लेडी जहने ऐसे बनके आएगा तो मैं आपको राउंड पूरा करके दिखा थी। है तो देखें फ्रेंड से मेरा राउंड पूरा हो गया मैं सिंगल क्रोशीर से यहां जोड़ दूंगी अब यह देखिए, यह मेरा राउंड बनके ऐसे आ गया, और हम मैंने क्या करना है, हम मैंने तीन चैन लेनी है, और जो हमें यह दिखाई दे रहे हैं, इनके अंदर एक-एक के अंदर हमने डवल क्रोशिया करते जाना है, यह देखिए, यहाँ पर, और फिर अगले वाले में, यह एक-एक मैंने डवल क्रोशिया डालते जाना, तो यह देखिए, मैं लास्ट में आगी हैं, और सिंगल क्रोशिय से जोड़ दूँगे, तो यह हमारी बूट्टी ऐसे दिखाई दे रहे हैं, अब हमें इसमें लास्ट में जालर करेंगे, तो जालर करने के लिए हमने क्या करना है, दूसरा दाग़ा लगाना है, दूसरा दाग़ा कैसे लगाएंगे, पहले इसको हम जब हमने इसको जोड़ा था, यहां पर डाल लेंगे, जब हम सिंगल क्रोसी इसे तब ही हम दो में से दाग़े को जोड़ देंगे, दाग़ जोड़ दिया हमने, और इस दाग़े को काड़ दूँगी मैं, इस दाग़े को काड़ दिया मैंने, और इसको गांट लगा दूँगी, गांट लगाने के बाद फ्रेंट्स हमने पलट लेना है, क्योंकि हमने अब उल्टी तरफ से बिनना है इसको, एक, दो, तीन, तीन चैन बनाने के बाद फ्रेंट्स मैंने क्या करना है, पहले वाले में, पहले वाले में डबल क्रोशिया, दूसरे में डबल क्रोशिया, तीसरे में डबल क्रोशिया, और चोथे में डबल क्रोशिया, तो हमारे ये 6 हो गए, तो हमने इनका एक बनाना और ऐसे करना है, अब हमने क्या करना है, इसी के अंदर एक निकाला फिर यहाँ पर दो निकाल ले फिर अगले पर तीन निकाल ले सिंगल क्रोशिया चार फिर पांच पांच होगे पांच होगा हमने एक बना देना है और ऐसे फिर हमने क्या करना है यहीं पर यहाँ पर क्रोशिया डिप करना है दो होगे यहाँ पर त तीन, चार, अगले वाले में पांच, तो पांच का एक बना के यह कर देना देखें, समझनी आ रहा हूँ को नस्दीक से दिखाती हूँ मैं यह देखें, यहाँ पे डालना है क्रोशिय पहले, सिंपल, एक बनाया, फिर यहाँ पे डाला, तीन हो गए, फिर यहाँ पे डाला, चार हो गए, अब अगले वाले में डालेंगे पांच हो गए, पांच का हमने एक बना के और इसे बनाते जाना है, तो फेंट सब हमने क्या करना है, फिर इसमें से सिंगल क्रोशिय निकाला, और इसमें से निकालना एक, तो तीन हो गए, अगले में निकाला चार, और फिर अ एक इसमें से निकालना है फिर अगले में से निकालना है फिर उससे अगले में से निकालना है फिर उससे अगले में निकालना है ऐसे करके हमने पांच का एक बना देना है और लास्ट में हमने यहां पर यहां पर जोड़ देना है यह जोड़ दिया हम मैंने क्या करना है फ्रेंड्स मैंने एक दो तीन तीन की चैनल लेके जो हमारे यह पॉइंट दिखाई दे रहे हैं इनमें दो बार मैंने डेबल ग्रोशिय बनाने है यह देखे दो बार बनाऊंगी यह देखे दो दो बनाती ही जाओंगी सारे राउंग में तो यह देखे मैं लास्ट पे आगी हूँ दो बनाने के बाद सिंगल क्रोशिय से मैं यहां जोड़ दूँगी और धागा तोड़ दूँगी तो फ्रेंड्स हमारी दूसरी बूटी भी त्यार हो गई और हम इसको ऐसे पलड़ देंगे यह देखे तो यह देखे हमारी दोनों बूटियां बनके त्यार हो गई यह देखे तो फ्रेंड्स बनाईए अपने बच्चों के लिए और अगर वीडियो अच्छी लगी हो फ्रेंड्स तो जुरूर लाइक कर दें क्योंकि आपके एक लाइक से हमें मोटिवेशन मिलती है और काम करने की तो फ्रेंड्स कंजूसी मत कीजिए और वीडियो को लाइक कर दें और वीडियो को पूरी देखा करें ताकि आपको कोई भी चीज अच्छी तरह समझ आ सके तो फ्रेंट्स वीडियो को देखने के लिए थैंक यू